Sharad ji good morning again, बताइए नवरत्न।
गुड मॉर्निंग डिम्पी। तो सबसे पहले ऑफकोर्स अर्निंग्स फोकस में रहेगा। <clears throat> Infosys की बात करें तो स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं और वही अगर सीसी रेवेन्यू ग्रोथ बात करें तो ऑलमोस्ट 3.6% बढ़ा है सीक्वेंशियली। इंटरेस्टिंगली वित्त साल 2025 के लिए जो रेवेन्यू गाइडेंस है उसको बढ़ा दिया गया है, अपग्रेड कर दिया है, 3 से 4% का था, पहले ये अनुमान 1 से 3% का था, तो यहाँ पे एक सिग्निफिकेंट अपग्रेड आया। और मार्जिन गाइडेंस की भी बात करें तो 20 से लेकर 22% तक पे जो है उन्होंने मेंटेन रखा है। Dalmia Bharat के नतीजे बहुत स्ट्रांग आए हैं, रियलाइजेशंस पे अच्छी इंप्रूवमेंट आई है ओवरऑल, और कॉस्ट सेविंग्स के कारण जो क्या हुआ है कि कामकाजी मुनाफे में भी इंप्रूवमेंट आया है। लोअर सीमेंट प्राइसेस ज़रूर थे लेकिन मार्जिन और स्प्रेड एक्सपैंड अच्छा हुआ है, इसके कारण जो है इनपुट प्राइस में भी इम्पैक्ट आया है। रैलिस की बात करें तो largely weak set of numbers आए हैं। अब देखा जाए तो यहाँ पे उनके एक्सपोर्ट डेटा पे जो है ऑफकोर्स नंबर्स वीक आए हैं और मैनेजमेंट की कमेंट्री दो अहम बात आई है। एक्सपोर्ट मार्केट को लेके वो कह रहे हैं कि अभी भी कॉशियस है, ग्रेजुअल रिकवरी जो है इस साल में होने वाला है तो थोड़ा और टाइम लगेगा। और वही डोमेस्टिक मार्केट्स की बात करें तो मानसून पिकअप के कारण जो है डिमांड और वॉल्यूम्स में अच्छी पिकअप आई है। जेटीएल इंडस्ट्रीज़ का 300 करोड़ का क्यूआईपी लॉन्च हो गया है, इंडिकेटिव इशू प्राइस लगभग 7% डिस्काउंट पे है। Small cap company Control Print जो है फोकस में रहेगी। यहाँ पे न्यूज़ आ रहा है कि यूपी की रेरा ने जो है अनाउंस किया कि प्रमोटर्स जो है अपने रियल्टी प्रोजेक्ट्स को क्यूआर कोड्स यानी कि ब्रोशर और एड्स में करो। ये कंपनी जो है क्यूआर कोड्स में भी डील करती है, बार ब्रांडिंग में और कोड ब्रांडिंग में, तो इसको भी ज़रूर फोकस में रखेगा। MTNL already stock 13 year high levels पे है। यहाँ पे जो है टेलीकॉम मिनिस्टर सिंधिया जी का जो है बयान आया है कि कोई डिफ़ॉल्ट जो है MTNL के बॉन्ड ड्यूज़ में नहीं होगा। और थोड़ा दिन पहले ही अनाउंसमेंट आया था कि लगभग 100 करोड़ रुपए गवर्नमेंट ने एस्क्रो अकाउंट में दिए हैं ताकि उनके इंटरेस्ट जो है सही टाइम पे पे कर पाए। ये MTNL के लिए है। वेंकीज SKMX के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो है। ब्राज़ील ने चिकन एक्सपोर्ट्स को हॉल्ट कर दिया है यूरोपियन यूनियन और अर्जेंटीना, उनके वायरस जहाँ पे छुड़ी है इसके कारण, तो उसके कारण ऑफकोर्स जो इंडियन एक्सपोर्टर्स है उनको एक सेंटिमेंटल बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। SpiceJet के बात करें तो 23 जुलाई को अहम बोर्ड मीट है जहाँ पे वो क्यूआईपी से जो है फंड जुटाने के लिए जो है विचार करेंगे। और आखिर में हमारा जो बिग बोल्ड ब्रोकरेज है, हमारा आखिरी स्टॉक वो रहने वाला है ICICI Lombard. सिटी की रिपोर्ट आई, इनिशिएट सेल कर दिया है। Target Price है 1575 रुपीज़ पर शेयर का और वो कह रहे हैं कि इंडस्ट्री हेडविंड्स जो है बी टू सी सेगमेंट में देख सकते हैं और ओवरऑल जो है कॉम्पिटिटिव प्रेशर जो है वो बढ़ते जा रही है स्पेशली रिटेल सेगमेंट में, तो इसके कारण थोड़ी सी जो है बेरिश नज़रिया जो है इस स्टॉक के लिए बना है सिटी के लिए। तो ये अहम 9 के नवरत्न है जहाँ पे आज एक्शन देखने मिल सकता है।
ठीक है, तो ये आज के नवरत्न शेयर हो गए हैं जहां पर आपको इस समय ट्रेड देखना चाहिए या फिर समझना चाहिए। इन सभी में कुछ ना कुछ असर आपको ज़रूर देखने को मिलेगा।